Hello, good morning class tenth. हम लोग पढ़ रहे थे पार्ट बारह। आज हम इसका सेकंड पार्ट पढ़ेंगे। कल हमने इसका फ़र्स्ट पार्ट पढ़ा था। आपके पार्ट बारह का नाम है जम्मू की चित्रकला, कि जम्मू कश्मीर की चित्रकला क्या है, कितनी है। तो हमने इस पे पढ़ा था पाँच कलाएँ होते हैं, होती हैं, ललित कलाएँ पाँच है। साहित्य कला, संगीत कला, चित्रकला, मूर्ति कला तथा नृत्य कला, ठीक है ना। तो इसमें सब में जो महत्वपूर्ण कला बताई गई वो बताई गई चित्रकला, जिसमें व्यक्ति चित्रों को देखकर उनको पहचान सकता है और ये लिपि के रूप में भी पुराने ज़माने में इस्तेमाल की जाती थी। आप देखिए सेकंड पार्ट आज हम पढ़ेंगे। उत्तर भारत में चित्रकला का एक केंद्र जम्मू भी रहा है। जम्मू भी चित्रकला का एक मेन केंद्र माना जाता है। जम्मू की कला जम्मू कलम अथवा जम्मू पहाड़ी कला के नाम से जानी जाती है। जम्मू की जो कला है उसको जम्मू कलम या जम्मू पहाड़ी कला के नाम से उसको जाना जाता है। जम्मू चित्रकला का भारतीय कला के क्षेत्र में विशिष्ट स्थान है, एक खास जगह रखती है कला के इस ज, आ, कला के क्षेत्र में। इस कला का जन्म लगभग अठारहवीं शताब्दी में हुआ। आज से अठारहवीं शताब्दी जब थी तब इस कला का जन्म हुआ था। सत्रहवीं शताब्दी में बसोहली पर राजा कृपाल पाल का राज्य था। सत्तरवीं शताब्दी मतलब सत्तर सौ साल पहले यहाँ पर बसोली के राजा कृपाल पाल जी का राज था। वे कला प्रेमी तथा कला का संरक्षक था। देखिए, ये जो राजा कृपाल जी थे वो कला के प्रेमी थे, कला से प्यार करते थे, उसका संरक्षक थे। संरक्षक मतलब उसकी हिफाजत करने वाले थे। उनके प्रसिद्ध दरबारी चित्रकार देवदास ने बहुत से अनुपम चित्र बनाए। जो राजा कृपाल पाल जी थे उनके एक दरबारी जो चित्रकार चित्रकार थे जिनका नाम था देवदास, उन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे चित्र बनाए। उसने रसमंजरी नामक विश्वविख्यात चित्रावली चित्रित करके राजा कृपा कृपाल पाल को भेंट की थी। उन्होंने एक बहुत बड़ी किताब जो चित्रों से भरी हुई थी, संकलित थी, जिसका नाम था रस मंजरी नामक विश्वविख्यात चित्रावली। उसमें हर चीज़ के चित्र उन्होंने बनाए थे, वो बना के उन्होंने राजा कृपाल पाल जी को भेंट करी थी। ये काल बसोहली चित्रकला का स्वर्णिम काल था। ये जो काल माना जाता है, ये बसोहली का स्वर्णिम सोने का युग माना जाता है। राजा ध्रुवदेव, जिसका राज्यकाल 1702 ईस्वी से 1730 ईस्वी रहा, अपने समय का शक्तिशाली शासक था। राजा ध्रुवदेव जी थे, जिनका राज्य काल चला 1702 से 1730 तलक, और ये एक शक्तिशाली राजा था। उसके उपरांत जम्मू के शासक रंजीत देव के समय के पहाड़ी चित्र उपलब्ध हुए। उसके बाद यहाँ पर रंजीत देव जी ने शासन किया जम्मू में। उस टाइम के कुछ पहाड़ी चित्र आजकल हम लोगों को उपलब्ध हैं। अठारहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध जम्मू का कलम का स्वर्णिम काल माना जाता है। अठारहवीं शताब्दी का जो समय था वो जम्मू कश्मीर का स्वर्णिम काल माना जाता है। उस काल में बहुत से चित्रकार हुए और उनके सृजन का स्तर भी ऊंचा रहा। अठारहवीं शताब्दी में बहुत सारे चित्रकार हुए और उनका चित्र करने का तरीका या अपने चित्रों में जो चीज़ वो बना रहे हैं उसको समझाने का तरीका बहुत ही ऊंचा था। उनका प्रेरणा स्रोत जम्मू के सुप्रसिद्ध राजा रंजीत देव का छोटा भाई बलवंत देव था। अब उनको प्रेरणा देने वाला, उनको मोटिवेट करने वाला रंजीत देव का जो छोटा भाई था बल, बलवंत, उसने इन सब चीज़ों को आगे लेकर आया था। आज हम लोग यहीं तक इसे रखेंगे। इसके आगे हम लोग थर्ड पार्ट में कल पढ़ेंगे। जहाँ तक मैं पढ़ा रही हूँ वहाँ तक आप लोग भी घर पे बैठ के इसकी रीडिंग करते रहें। घर पे रहिए, सेफ रहिए क्लास। ओके, खुदा हाफिज़।